Marvel Studios presents Loki season 2 Marvel के डाई हार्ड फैंस के लिए एक लास्ट होप है, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग एवेंजर्स एंड गेम के बाद marvel की फेज 4 और 5 में अभी तक जितने ही मूवीज और सीरीज रिलीज हुआ है, स्पाइडरमैन नो वे होम को छोड़ दिया जाए तो लोकी सीरीज के अंदर सबसे ज्यादा पोटेंशियल है, क्योंकि दूर से देखने पर लोकी एक नॉर्मल वेब सीरीज लग सकता है, फिर भी मैं लिख कर दे सकता हूं कि एमसीयू के मल्टीवर्स का मेन सबसे इंपॉर्टेंट स्टोरी को कोई कैरी कर रहा है तो वो एकमात्र लोकी सीरीज है। तो डेफिनेटली marvel ये चाहेगा कि उनके फैंस loki season 2 देखकर बहुत ज्यादा खुश हो जाए और बहुत टाइम बाद एक marvel के वेब सीरीज को देखकर फुल्ली सेटिस्फाइड हो जाए, क्योंकि भाई लोकी का ये सीजन marvel फैंस को सेटिस्फाइड नहीं कर पाया तो भाई सब लोग बोलेंगे marvel का मल्टीवर्स गया तेल लेने, चलो फिर से बारबी देखकर आते हैं। खैर मजाक साइड में, पहले मुझे एक बात बताओ कि सीक्रेट इन्वेजन हमें इतना क्यों डिसअपॉइंट किया, क्या बताओ भाई? अच्छा ठीक है, मैं ही बता देता हूं। पहले तो एक बात जानकर रख लो कि सीक्रेट इन्वेजन का काम सी हल्क रिलीज होने से पहले ही खत्म हो चुका था, क्योंकि भाई पिछले साल marvel का ऐसा सोचना था कि माल जो भी है हमारे marvel स्टूडियोज का स्टैंप है ना, तो टेंशन क्यों लेने का, हम टट्टी बनाए तो अभी चल जाएगा। उसके बाद क्या हुआ, सी हल्क का टट्टी रिस्पॉन्स लोगों से निकल कर आ गया और उसी टाइम में marvel वालों को रियलाइज हो गया था कि हमारे निक फ्यूरी वाला ये सीक्रेट इन्वेजन माल चलेगा नहीं, और आज रिस्पॉन्स तुम्हारे सामने है भाई। सोच सकते हो ऑडियंस की तरफ से इसको सिर्फ 13% का रेटिंग मिला है भाई। बट marvel कहां झुकने वाला है, पुष्पा की तरह वो भी बोल उठे मैं झुकेगा नहीं, दे डाला loki season 2 का ट्रेलर। भाई मानो या ना मानो, कंटेंट गया भाड़ में। marvel का मार्केटिंग स्ट्रेटेजी हमेशा से ही बाकियों से आगे रहा है, समझ ही रहे हो भाई, पप्पा डिज्नी है। इसी वजह से भाई कहता हूं डब्ल्यू वालों एक बारबी से काम नहीं चलने वाला, डीसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दो। खैर हम marvel की बात कर रहे थे। जैसा कि तुम जानते हो हॉलीवुड में इस टाइम में राइटर्स और एक्टर्स की स्ट्राइक चल रहा है, इसी वजह से हॉलीवुड के बाकी मूवीज की तरह marvel भी अपने प्रोजेक्ट को खींचता जा रहा है। पहले तो डेडपूल 3 को प्रीपोन करके 2024 के मई में सेट किया था, बट राइटर स्ट्राइक के चलते उसका शूटिंग बंद पड़ चुका है और लग तो नहीं रहा है भाई डेडपूल 3 अगले साल उस फिक्स डेट पे रिलीज होगा। देखो भाई ऐसा नहीं है कि डेडपूल 3 के अलावा नेक्स्ट साल marvel के लिए कुछ रिलीज करने के लिए है नहीं, नहीं भाई माल रेडी है, जैसे Captain America Brave New World, but problem marketing strategy को लेकर है, क्योंकि तुम तो जानते हो कि marvel अपने मूवीज को अच्छा खासा प्रमोशनल कैंपेन के द्वारा रिलीज करता है, बट भाई सभी एक्टर स्ट्राइक पे बैठ गए हैं तो प्रमोशन करेगा कौन। इसी वजह से एकमात्र डिज्नी प्लस शोज ही marvel के माहौल को स्टेबल रख सकता है। बट प्रॉब्लम ये है कि सीक्रेट इन्वेजन फ्लॉप होने के बाद इस टाइम में marvel का जिम्मेदारी लोकी सीरीज के कंधों पर टिका हुआ है। अरे दी मार्वल्स के बारे में सोच रहे हो, कुछ नहीं होने वाला भाई, घंटा उसका कुछ भी आइब नहीं है। मुझे तो भाई अभी से ही लग रहा है कि दी मार्वल्स फ्लैश के कलेक्शन को बीट करने में स्ट्रगल ना कर जाए। तो ओवरऑल Conclusion क्या निकलता है कि 2022 में टॉप गन मैवरिक मूवी के द्वारा टॉम क्रूज ने हॉलीवुड को सेव किया था, वैसे ही loki season 2 के द्वारा टॉम हिडलस्टन marvel को सेव करेगा। लगता है ये टॉम सरनेम वाले लोग ज्यादा ही लकी होते हैं, पता नहीं क्यों साला हमारे इधर कुत्तों का नाम टॉम रखा जाता है। अरे थोड़ा सा ज्यादा हो गया। खैर तुम कमेंट में बता दो कि marvel का सेवियर लोकी है तो डिस्ट्रॉयर कौन है। खैर इन सभी के बारे में तुम्हारा ओपिनियन मुझे कमेंट में जरूर बताना, एक लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं इंस्टाग्राम पे फॉलो करके। Bye bye.